फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम हरियाणा के अप्रैल 2020 के कंप्लीट मंथ के करंट अफेयर्स करेंगे। तो स्वागत है आपका अपने YouTube channel Sandeep Dhayal education में।
दोस्तों, हमने हरियाणा की पिछले छः महीने के करंट अफेयर्स की, यानी कि अक्टूबर 2019 से लेकर और मार्च 2020 तक के करंट अफेयर की PDF फाइल बनाई है। इसके अलावा जो है जनवरी 2020 से और मार्च 2020 तक की तीन महीने की करंट अफेयर्स की PDF फाइल बनाई है और मार्च 2020 की भी एक अलग से बनाई हुई है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो अगर आप बाई करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से बाई कर सकते हैं। इसके अलावा जो हमने 2018 और 2019 कंप्लीट ईयर की जो है haryana current affairs की भी PDF फाइल बना रखी है, तो वो भी आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से बाय कर सकते हैं। और इसके अलावा जो है इंडिया करंट अफेयर्स जो छः महीने के हैं और तीन महीने की भी हमने PDF फाइल बना रखी है, तो इन सब का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप वहाँ पर जो है देख सकते हैं।
हरियाणा सरकार ने राज्य में जल संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए कौन सी योजना शुरू की है? तो दोस्तों ये योजना की गई है मेरा पानी मेरी विरासत योजना। तो ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो हरियाणा सरकार ने जो है जल संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए प्रदेश के किसानों से अपील की है कि वे जिस प्रकार आने वाली पीढ़ी के लिए अपनी ज़मीन को विरासत के रूप में छोड़कर जाते हैं, उसी प्रकार जो है वो पानी को भी विरासत मानकर चलें, तभी ज़मीन भावी पीढ़ी के लिए उपयोगी होगी। तो इसके लिए जो है हरियाणा सरकार ने मेरा पानी मेरी विरासत योजना की जो है शुरुआत की है, जिसके तहत जो है इस सीजन में धान के स्थान पर अन्य वैकल्पिक फसल बोने वाले किसानों को सात हज़ार रुपये प्रति एकड़ प्रोत्साहन राशि देने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट है, देश का पहला ऑनलाइन पशु उपचार केंद्र हरियाणा के किस शहर में शुरू किया गया है? तो दोस्तों ये शुरू किया गया है नारनौल में। ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो देश का पहला ऑनलाइन पशु उपचार केंद्र जो है हरियाणा के महेंद्रगढ़ जिले के नारनौल शहर में जो है शुरू किया गया है। और सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री ओम प्रकाश यादव ने नारनौल में स्थापित देश की पहली टेलीमेडिसिन सुविधायुक्त ई पशु चिकित्सा सुविधा का ऑनलाइन बटन दबाकर जो है इसका शुभारंभ किया है। नेक्स्ट है कि हरियाणा सरकार ने किस फसल के बजाय मक्का, अरहर, ग्वार, तिल आदि बोने की जो है किसानों से अपील की है? तो ये है इसमें धान की जो है, तो ऑप्शन बी इसका आंसर है।
तो हरियाणा सरकार ने जो है किसानों से अपील की है कि वह धान की बजाय कम पानी में तैयार होने वाली जैसे कि मक्का, अरहर, ग्वार, तिल, ग्रीष्म मूंग और अन्य फसलें जो है उनकी बुआई करें। तो सरकार के अनुसार जो है एक किलोग्राम चावल को उगाने पर जो है तीन हज़ार से पाँच हज़ार लीटर जो है पानी की खपत होती है। तो यानी कि इसमें पानी बहुत ज़्यादा मात्रा में लगता है। नेक्स्ट है ब्रिटिश सेफ्टी काउंसिल द्वारा जिंदल स्टेनलेस हिसार लिमिटेड को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा पुरस्कार 2020 मेरिट। तो ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो जिंदल स्टेनलेस हिसार लिमिटेड यानी कि जे एस एच एल को ब्रिटेन स्थित ब्रिटिश सेफ्टी काउंसिल द्वारा प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा पुरस्कार 2020 मेरिट से सम्मानित किया गया है। तो श्रमिकों की सुरक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में जो है यह सम्मान विश्व स्तर पर प्रतिष्ठित सम्मानों में से एक है। तो दोस्तों हमने जो है जो भी अप्रैल 2020 की करंट अफेयर है तो इसकी PDF फाइल बना रखी है और उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वो जो है आप उस लिंक पर जाकर उसको बाय कर सकते हैं। और इसके अलावा जो हमने और भी PDF बना रखी है तीन महीने की, छः महीने की, haryana current affair और इंडिया करंट अफेयर की भी, तो वो भी आप देख सकते हैं। इन सब का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वो आप ज़रूर देखिएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हरियाणा सरकार ने पानी की बचत के लिए कौन सा अभियान चलाया हुआ है? तो ये जो है पहले से चला हुआ अभियान है, ये है जल ही जीवन है। तो ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो हरियाणा सरकार ने जो है पानी की बचत के लिए जल ही जीवन है अभियान जो है चलाया हुआ है। तो दोस्तों हरियाणा में डार्क जोन जो है दिन प्रतिदिन गिरता भूजल एवं भूजल का अत्यधिक दोहन जो है वो चुनौती बना हुआ है, इसलिए सरकार जो है ये योजनाएं और अभियान चला रही है। नेक्स्ट हरियाणा के किस जिले में जरूरतमंद परिवारों की सहायता के लिए अडॉप्ट ए फैमिली योजना चलाई गई है? तो ये चलाई गई है आपके करनाल में। तो ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो कोरोना वायरस के कारण जो है लॉकडाउन के दौरान गरीब और जरूरतमंद लोगों की सुविधा के लिए प्रदेश के करनाल जिले में अडॉप्ट ए फैमिली यानी कि एक परिवार गोद लेने की अनूठी योजना शुरू की गई है। तो और स्वास्थ्य मंत्रालय ने भी इस योजना की सराहना की है। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार ने स्टूडेंट्स के लिए कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो ये क्या है दोस्तों, संपर्क बैठक नाम से, ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो हरियाणा के शिक्षा मंत्री कंवरपाल सिंह ने जो है स्टूडेंट्स के लिए संपर्क बैठक नामक मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है, जो ऑनलाइन के साथ ऑफलाइन भी काम करेगी। तो जैसा कि आपको पता है दोस्तों कि कोरोना वायरस के कारण जो है देश भर के सभी स्कूल कॉलेज बंद है, तो इसीलिए जो है ताकि स्टूडेंट्स घरों में पढ़ाई कर सकें, इसलिए सरकार तरह तरह के कदम उठा रही है।
नेक्स्ट, किस राज्य सरकार ने अगले एक वर्ष के लिए सरकारी वाहनों की खरीद पर बैन लगाया है? तो ये लगाया है हरियाणा सरकार ने, ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो सरकार चाह रही है कि जो ज़्यादा खर्चे हैं, जो बिना किसी ज़रूरत के अनुसार जो गैर ज़रूरी हैं, उनको टाल करके और जो मुख्य चीज़ें हैं उनके ऊपर उस मदद को लगाया जाए। इसीलिए सरकार ने जो है एक साल के लिए कोई भी वाहन खरीदने के ऊपर जो है प्रतिबंध लगाया है। तो इस बीच जो है ज़रूरी चीज़ें जैसे कि एम्बुलेंस, जो अग्निशमन वाहन है या फिर और जो इस तरह के आपातकालिक सेवाओं के वाहन हैं वो खरीदे जाएंगे बस। नेक्स्ट, हरियाणा सरकार ने राज्य के संबंधित विभागों द्वारा कोविड उन्नीस के संबंध में जारी सभी परामर्शों, दिशा निर्देशों, अधिसूचना आदि के लिए किस वेब पोर्टल को लॉन्च किया है? तो ये क्या है दोस्तों, H T T P S slash हर आदेश dot N I C O dot in. तो ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो हरियाणा सरकार ने जो है ये पोर्टल शुरू किया है ताकि जो है कोविड उन्नीस के संबंध में जारी सभी परामर्श, दिशा निर्देश, अधिसूचनाएं और सरकारी आदेश, जागरूकता सामग्री आदि को जन जन तक पहुंचाया जा सके और जो है कोरोना वायरस को जो है प्रबंधन बेहतर तरीके से किया जा सके। नेक्स्ट है, कोविड उन्नीस के कारण आर्थिक गतिविधियों में आई कमी के कारण सहायता के लिए हरियाणा सरकार किस योजना की बहाली की तैयारी की है? तो ये है आपकी हरियाणा एमएसएमई बहाली ब्याज लाभ योजना। तो ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो इससे जो अभी आर्थिक गतिविधियों में कमी आई हुई है उस संकट से निपटने के लिए जो हरियाणा में सूक्ष्म, लघु और मध्यम औद्योगिक इकाइयों को सहायता प्रदान करने के लिए जो है राज्य सरकार ने ये जो है हरियाणा एमएसएमई बहाली ब्याज योजना जो है तैयार की है ताकि वे स्थायी अनुबंध पर लगे कर्मचारियों और श्रमिकों सहित अपने कर्मचारियों को वेतन का भुगतान कर सकें। नेक्स्ट, हरियाणा के मुख्यमंत्री ने जल जीवन मिशन की समीक्षा और निगरानी के लिए किसकी शुरुआत की है? तो ये की है डैशबोर्ड की शुरुआत, ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने जो है जल जीवन मिशन की समीक्षा और निगरानी के लिए डैशबोर्ड की शुरुआत की है और यह डैशबोर्ड जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग की वेबसाइट पर भी उपलब्ध है। तो हरियाणा सरकार ने जो है वर्ष 2024 के राष्ट्रीय लक्ष्य से पहले ही प्रदेश में यानी कि वर्ष 2022 तक जल जीवन मिशन के उद्देश्यों को प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है। नेक्स्ट, हरियाणा सरकार ने किस नाम से एक नए विभाग को शुरू किया है? तो दोस्तों ये है नागरिक संसाधन सूचना विभाग। तो ऑप्शन बी इसका आंसर है।
तो नागरिक संसाधन सूचना विभाग यानी कि इसको इंग्लिश में कहते हैं सिटीजन रिसोर्सेज इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट। तो इसको हरियाणा सरकार ने एक नए विभाग के रूप में शुरू किया है। तो राज्य सरकार की योजनाओं के कार्यान्वयन और डिजिटल साधनों के माध्यम से जो है सरकारी सेवाओं की प्रदायगी के लिए साझा डेटाबेस सर्जित करने हेतु परिवार पहचान पत्र पर बल देने के उद्देश्य से यह नया विभाग जो है तैयार किया गया है और नागरिक संसाधन सूचना विभाग को 26 अप्रैल 2020 को शुरू किया गया। नेक्स्ट, हरियाणा सरकार ने कोरोना से लड़ने के लिए कौन सा रिलीफ फंड शुरू किया है? तो ये है हरियाणा कोरोना रिलीफ फंड। तो ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो ये हरियाणा ने इसमें इसको स्टार्ट किया है। इसमें जो है आम जनता भी अपना जो है सहयोग दे सकती है, तो इसमें आप सहयोग अवश्य दीजिएगा। नेक्स्ट है, रामायण में सुग्रीव की भूमिका निभाने वाले किस हरियाणवी कलाकार का अप्रैल में निधन हो गया? तो ये थे दोस्तों श्याम सुंदर कलानी, ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो उन्नीस सौ सतासी में प्रसारित हुआ था रामायण धारावाहिक, उसमें जो है सुग्रीव की भूमिका निभाई थी श्याम सुंदर कालानी ने। तो इनका जो है अप्रैल 2020 में देहांत हो गया था। तो दोस्तों श्याम सुंदर कलानी जो है हरियाणा के कालका के रहने वाले थे। नेक्स्ट है, कोरोना वायरस के कारण हरियाणा सरकार ने स्टूडेंट्स की पढ़ाई के लिए कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो ये किया है संपर्क बैठक नाम से जो है, ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो हरियाणा के जो है प्राइमरी स्कूलों में पढ़ रहे बच्चों को लॉकडाउन के दौरान पढ़ाई करने के लिए हरियाणा सरकार ने ये संपर्क बैठक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है और यह जो है ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरह से काम करती है और इसमें वीडियो और ऑडियो भी उपलब्ध है। नेक्स्ट, हरियाणा की किस पंचायत को ग्राम पंचायत डेवलपमेंट प्लान अवार्ड 2020 के लिए चुना गया है? तो ये है दोस्तों कहानौर की पंचायत, ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो कहानौर की पंचायत जो है ये रोहतक ज़िले के अंदर है, जो है रोहतक ज़िले में जो है कलानौर खंड है उसमें स्थित है। तो इसको जो है develop gram panchayat development plan award 2020 के लिए चुना गया है। तो इससे पहले भी जो है कहानौर ग्राम पंचायत को केंद्र सरकार की ओर से नानाजी देशमुख गौरव ग्राम सभा, दीनदयाल उपाध्याय सशक्तिकरण पुरस्कार, चाइल्ड फ्रेंडली पंचायत का भी पुरस्कार मिल चुका है। तो इस अवार्ड में जो है केंद्र सरकार की तरफ से नगद पाँच लाख रुपए और प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। नेक्स्ट है, कोरोना वायरस के दौरान हरियाणा में आवश्यक वस्तुओं की आपूर्ति के लिए राज्य सरकार ने किस नाम से वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो ये किया गया है आपका H T T P S covid S S Haryana dot in. तो इसमें जो है इसका कोविड एस एस ये है कोविड उन्नीस सब संघर्ष सेनानी, तो ये पोर्टल जो है शुरू किया गया है। तो इस वेब पोर्टल पर नागरिक आवश्यक वस्तुओं को प्रदान करने के लिए या स्वयंसेवकों के रूप में, डॉक्टर, नर्स, पैरामेडिकल के रूप में या होम डिलीवरी के काम करने के लिए स्वयं को जो है पंजीकृत कर सकते हैं।
नेक्स्ट, हरियाणा प्रदेश की पहली टनल युक्त मंडी कौन सी बनी है? तो ये बनी है हिसार, ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो अभी जो है कोरोना वायरस के कारण मंडी में आने वाले किसानों के लिए ये टनल लगाई गई, जिसमें प्रवेश करते जो है खुद जो किसान जो अपने आप ही सैनिटाइज हो जाते हैं। नेक्स्ट, हरियाणा के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री कौन है? तो ये है जयप्रकाश दलाल, ऑप्शन ए इसका आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि हरियाणा की किस विश्वविद्यालय ने कोरोना के कारण मौत का शिकार हुए लोगों के आश्रितों के लिए पहली बार एक अतिरिक्त सीट आरक्षित करने का फैसला किया है? तो ये है गुरु जम्भेश्वर विज्ञान एवं तकनीकी विश्वविद्यालय, ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो हिसार में स्थित है गुरु जम्भेश्वर एवं तकनीकी विश्वविद्यालय, इसको जो है जी जे यू एस टी भी कहते हैं। तो गुरु जम्भेश्वर विज्ञान एवं तकनीकी विश्वविद्यालय ने कोरोना के कारण मौत का शिकार हुए लोगों के आश्रितों के लिए पहली बार एक अतिरिक्त सीट आरक्षित करने का फैसला किया है। तो दोस्तों गुरु जम्भेश्वर विज्ञान और तकनीकी विश्वविद्यालय जो है इससे पहले भी विशेष श्रेणी के लिए जो है सीटें आरक्षित करता रहा है। इसमें जैसे कि वन गर्ल चाइल्ड है तो उसके लिए भी सीट आरक्षित की गई थी। नेक्स्ट है कोविड उन्नीस के लिए हरियाणा सरकार ने प्रदेश की जनता को कौन सी मोबाइल ऐप डाउनलोड करने के लिए कहा है? तो ये है Aarogya Setu app, option C इसका आंसर है। तो आप भी आरोग्य सेतु ऐप को प्ले स्टोर पर जाकर जो है डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपने अभी तक इसको डाउनलोड नहीं किया है तो। ये जो है कोरोना वायरस के कारण इसमें जो है काफ़ी अच्छी जानकारियाँ दी गई है, तो आप इसको इंस्टॉल ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट हरियाणा के 119 खंडों में से कितने खंडों ने सक्षम की परीक्षा पास की है? तो ये की है 22 खंडों ने, ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो अभी जो है 119 खंडों में ये सक्षम की परीक्षा हुई थी पीछे जनवरी फरवरी में, तो इसमें से 22 खंडों ने यह परीक्षा सफलतापूर्वक पास कर ली है। तो कक्षा तीन से आठ तक के विद्यार्थियों द्वारा ये सक्षम 2.0 की परीक्षा दी गई थी। नेक्स्ट है फोर्ब्स के अंडर तीस एशिया सूची में किस हरियाणवी को जगह मिली है? तो ये है आशीष गुप्ता, ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो आशीष गुप्ता जो है करनाल के रहने वाले हैं और एंटरप्राइज टेक्नोलॉजी सेक्शन में जगह पाने वाले आशीष को जो है red ginger tele technologies private limited कई तरह के टेक्नोलॉजी बेस्ड सोल्यूशन देती है। तो ये जो है आशीष गुप्ता को फोर्ब्स के अंडर तीस एशिया सूची में जगह मिली है। नेक्स्ट, हरियाणा सरकार ने कितनी रोडवेज बसों को मोबाइल डिस्पेंसरी के रूप में चलाने का फैसला किया है? तो ये है 500 बसों को, ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो इसके अंदर जो है मेडिकल की जो है सारी सुविधाएं इसमें उपलब्ध रहती है, जैसे कि medical officer, dental surgeon, Ayurvedic medical officer, pharmacist, staff nurse, M P S W चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी इत्यादि जो है वो जाकर इसमें चेकअप करते हैं। नेक्स्ट है Haryana state ware housing corporation के चेयरमैन कौन है? तो ये है नयनपाल रावत, ऑप्शन बी इसका आंसर है।
नैनपाल रावत जो है फरीदाबाद के पृथला से विधायक हैं। नेक्स्ट, हरियाणा में हर महीने के किस वार को राजस्व दिवस के रूप में मनाया जा रहा है? तो ये है पहले मंगलवार को। तो प्रदेश में जनता के शिकायतों का निवारण करने के लिए जो है इसकी शुरुआत की गई है और हरियाणा में अब जो है हर महीने के पहले मंगलवार को राजस्व दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। नेक्स्ट, हरियाणा में किस वर्ष तक सभी रेलवे क्रॉसिंग को समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया है? तो ये है इसी साल 2020 तक। तो हरियाणा में जो है रेलवे क्रॉसिंग पर दुर्घटनाओं को कम करने के लिए राज्य में जो है आरओबी और आरयू का यूबी का निर्माण करके इस वर्ष तक जो है सभी रेलवे क्रॉसिंग को समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट है कि स्टेट पास का सर्टिफिकेट अब कितने साल तक वैध रहेगा? तो ये रहेगा सात साल तक, ऑप्शन सी इसका आंसर है। पहले ये पाँच साल होता था, अब इसकी अवधि बढ़ाकर सात साल कर दी है। नेक्स्ट, हरियाणा प्रदेश के सरकारी कॉलेजों में पहली बार स्टार्टअप प्रतियोगिता शुरू की गई है, तो इसके तहत इनामी राशि कितनी है? तो ये है पाँच लाख, ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो हरियाणा के सरकारी कॉलेजों में पढ़ने वाले विद्यार्थियों की प्रतिभा को प्रोत्साहित करने के लिए जो है प्रदेश में पहली बार स्टार्टअप प्रतियोगिता शुरू की गई है और इसके तहत टॉप पाँच टीमों को पाँच पाँच लाख रुपए का पुरस्कार दिया जाएगा। नेक्स्ट, हरियाणा सरकार ने किस वर्ष तक राज्य के सभी लोगों को घर मुहैया करवाने का लक्ष्य रखा है? तो ये है 2022 तक, ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो सरकार ने लक्ष्य रखा है कि 2022 तक राज्य के सभी लोगों को घर मुहैया जो है करवाया जाए। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजन अनुसार जो है प्रदेश के सभी नागरिकों को शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्रों में आवास मुहैया करवाने के लिए राज्य सरकार जो है कार्यरत रही है। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य महिला आयोग की चेयरपर्सन कौन है? तो ये है दोस्तों प्रतिभा सुमन, ऑप्शन ए इसका आंसर है। नेक्स्ट है, हरियाणा में रोड पर लोगों की सुरक्षा के लिए किस विंग को बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा आपके इसमें ट्रैफिक विंग को। तो ये जो है ट्रैफिक विंग जो है पुलिस के जो है उससे अलग रहेगा, ट्रैफिक के लिए एक अलग से ही विंग बनाया जाएगा। नेक्स्ट है, हरियाणा के अंदर से चंडीगढ़ की किस यूनिवर्सिटी में अपनी हिस्सेदारी मांगी है? तो ये है पंजाब यूनिवर्सिटी, तो ऑप्शन है बी इसका आंसर है। तो हरियाणा ने केंद्र से पंजाब यूनिवर्सिटी में अपनी चार फीसदी सीटों की हिस्सेदारी मांगी है। तो दोस्तों बंसीलाल सरकार के दौरान जो है जब पंजाब यूनिवर्सिटी में बानवे फीसदी हिस्सा केंद्र सरकार का, जबकि चार फीसदी हरियाणा और चार फीसदी पंजाब का हिस्सा था। लेकिन बंसीलाल सरकार के वक्त जो है एक विवाद के बाद सरकार ने अपना हिस्सा हटा लिया था और अब जो है सरकार ने ये हिस्से की मांग की है। नेक्स्ट है सेंटर फॉर प्लांट बायोटेक्नोलॉजी को विज्ञान परिषद से हस्तांतरित करके किसे दिए जाने की स्वीकृति हरियाणा सरकार ने प्रदान की है? तो यह है चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय को, ऑप्शन ए इसका आंसर है।
नेक्स्ट है, लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड ने देश का सबसे बड़ा धर्म चक्कर होने का सर्टिफिकेट हरियाणा के किस गांव के धर्म चक्कर को दिया है? तो ये है आपके टोपरा कला, ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो दोस्तों हरियाणा के यमुनानगर जिले के गांव टोपरा कला के धर्म चक्कर को लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड ने देश का सबसे बड़ा धर्म चक्र होने का सर्टिफिकेट प्रदान किया है। तो टोपरा कला गांव में 5 जनवरी 2019 को जो है 6 टन वजनी लोहे का धर्म चक्कर स्थापित किया गया था। तो दोस्तों 2500 साल पहले जो है अशोक चक्कर को जो है धर्म चक्कर भी कहते थे, जो कि हमारा राष्ट्रीय चिन्ह भी है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस खिलाड़ी को फर्स्ट विंटर स्कीइंग प्रतियोगिता में सीनियर वर्ग में 2 स्वर्ण पदक जो है देश के लिए जीते थे? तो ये जीते थे विकास राणा ने, जो कि जींद जिले के सुदकेन की रहने वाली है। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार ने कोरोना वायरस से लड़ने के लिए किस नाम से रिलीफ फंड बनाया है? तो ये है Haryana Covid relief fund, option C इसका आंसर है। तो हरियाणा सरकार ने जो है ये रिलीफ फंड इसमें किया है और इसके तहत जो भी आप सहयोग करते हैं तो वो आयकर से जो है उसमें छूट रहेगी। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप इसी तरह के हमारे लेटेस्ट वीडियोज़ के अपडेट पाना चाहते हैं, हरियाणा के करंट अफेयर्स से कोई भी मिस नहीं करना चाहते हैं, तो हमारे चैनल Sandeep Dhayal Edu को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।
दोस्तों, हमने हरियाणा की पिछले छः महीने के करंट अफेयर्स की, यानी कि अक्टूबर 2019 से लेकर और मार्च 2020 तक के करंट अफेयर की PDF फाइल बनाई है। इसके अलावा जो है जनवरी 2020 से और मार्च 2020 तक की तीन महीने की करंट अफेयर्स की PDF फाइल बनाई है और मार्च 2020 की भी एक अलग से बनाई हुई है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो अगर आप बाई करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से बाई कर सकते हैं। इसके अलावा जो हमने 2018 और 2019 कंप्लीट ईयर की जो है haryana current affairs की भी PDF फाइल बना रखी है, तो वो भी आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से बाय कर सकते हैं। और इसके अलावा जो है इंडिया करंट अफेयर्स जो छः महीने के हैं और तीन महीने की भी हमने PDF फाइल बना रखी है, तो इन सब का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप वहाँ पर जो है देख सकते हैं।